दोस्तों, आप सभी को याद होगा कि हमने स्कूल में a plus B के होल स्क्वायर और a plus B के होल क्यूब के फार्मूलाज पढ़े हुए हैं और ये सीरीज कितनी भी आगे तक जा सकती है, जैसे a plus b to the power four, five, six, seven, आगे कितने भी हम नेचुरल नंबर तक जा सकते हैं। इसलिए इसका एक जनरल फार्मूला है जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा। दोस्तों, इस फार्मूले में जो ब्रैकेट में एन ओवर के है उसको बाइनोमियल कोफिशिएंट बोलते हैं। मतलब कि सूत्र का विस्तार जब होगा तो उसके हर एक टर्म में कितने का मल्टीप्लीकेशन होगा वो संख्या इसी से निकल के आती है। और इस संख्या को आसानी से कैसे कैलकुलेट किया जाए इसके लिए थर्ड सेंचुरी बीसी में ही भारतीय गणिताचार्य पिंगल जी ने एक चार्ट बनाया था जिसे मेरु प्रस्तार कहते थे। इस चार्ट में आप एन और के के मान के अनुसार एनवी रो और केवे कॉलम में जाकर उस वैल्यू को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आज इस चार्ट को पास्कल ट्रायंगल बोलते हैं, जो सत्रहवीं शताब्दी में जन्मे फ्रेंच मैथमेटिशियन ब्लेज पास्कल के नाम पर है। दोस्तों, आचार्य पिंगल जी को महर्षि पाणिनि जी का छोटा भाई भी माना जाता है और इनकी किताब छंदा सूत्रम में केवल पास्कल ट्रायंगल ही नहीं बल्कि बाइनोमियल थ्योरम, फिबोनाची सीरीज और बाइनरी नंबर्स जैसे कॉन्सेप्ट्स भी देखने को मिलते हैं। दोस्तों।